बॉद्धाचारे शांती शरूप बॉद्ध बड़ा नाम है पूरे भारत में क्योंकि धम्व का जतना साहिते और जतना लिट्रेचर और महापुर्सों के जतने पोश्टर पूरे भारत में चलते हैं वो उनके सम्यक प्रिकासन से ही प्रिकासित होते हैं बच्चे बच्चे को घरगर में जहांबी कैसा भी चाहें वो बहुजन का कोई भी हिस्सा है SC, ST या OBC या TRIB है जो भी है सारी किताब और सारा जितना भी साहिते और फोटो हैं वहीं मिलता है ये सुविधा पूरे भारत में खास हो से नौर्थ में सब लोगों को प्राप्त होती है बच्चा-बच्चा उनके नाम को जानता है हर किताब की पीछे उनका फोटो और उनका नाम है कल यानी छे तारिको मैं जब स्टूडियो में सूटिंग कर रहा था लगबग तीन बज कर तीस मिनट पे तो मेरे मोबाइल साइलेंट पर रहते हैं मगर एक मोबाइल बार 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 बच रहा था तो मैंने वीडियो खतम करके उस मोबाइल को उठाया देखा वाटसेप पर कॉल थी एक अनोन परसन की थी उन्होंने मुझसे कहा आवास उरी कम आ रही थी तो उन्होंने मुझसे कहा बात करते करते क्योंकि मेरा ध्यान वीडियो में था और मैं उनको जानता भी नहीं था तो उन्होंने पूछा कि क्या दिली में सांधी सरुप जी के साथ कुछ हुआ है क्या क्या वो अभी नहीं रहे हैं तो सुबह मेरे पास ख़बर आये थी कि शाहादरे में जो भाते बौद महासवा के पराने दिली परदेश के अध्यक्षे हैं रामपाल गौतम जी वो एकस्पायर हुए हैं कोरोना से और मैंने का कि नहीं रामपाल गौतम जी की ख़बर आई है वो करोना से एकस्पायर हुए हैं और मैंने वो फोन रखा क्योंकि मेरा पूरा ध्यान वीडियो की सूटिंग करने में था और वो फोन मैंने बंद किया और फोन बंद करने के बाद मैं अपने काम में लग गया फिर गंटिया बाद मैं भी लगाता और बसती रही तो मुझे लगा कि साइलेंट पर वो दुआरा फोन कर रहे है मगर मेरा माता थोड़ा सा ठंका कि अगर कोई व्यक्ति सांती जी का नाम ले रहा है तो कन्फूजन रहा होगा क्योंकि death की खवर ना बिना confirmation के कोई उड़ाता नहीं है यह कोई कहता नहीं है तो मुझे थोड़ा सा जटका लगा क्योंकि मैं विपस्ना करता हूँ और अनिच्यवत संखारा को समझता हूँ तो मैं जानता हूँ कि सारे संखारे अनिच्य है अनित्य है जितने भी प्राणी है जितने भी मनुस्य है दुनिया में जितनी भी चीज़े है मैं भी हूँ या मेरी वीडियो है या मेरा कैमरा है या मेरा जीवन है या मेरा परिवार है या ये दुनिया है या ये घर है जिसमाई ये मैं बना रहा हूँ या इस्टूडियो है सब ये अनिच्य है अनिच्यवत संखारा यानि सारे जो संखारे है एक्ट फॉर्मिजन है वो अनित्य है कुछ नहीं बसता तो काम जरूरी है काम करना है और मेरा चूकि इस्टूडियो में सूटिंग चल रही थी तो मैं सूटिंग में अपना वेस्ट हो गया मन मैं कहीं रहा कि साथ कुछ हुआ है थोड़ा सा एक सेकिंड को एक पल में ये ऐसा लगा कि जैसे कुछ गवड हुई है तो मैंने देखा विपस्णा करने वाला पने मन से अपनी बोड़ी पर प्रभाव को देख लेता है तो मैंने उस प्रभाव को देखा उप्रभाव आया शरीर पे जैसे डैथ हुई है और उसके बाद वो चला गया तो मैं अपने काम में लग गया काम जरूरी होता है मैंने वीडियो बगएरा बनाई और वीडियो बनाने के बाद में मैंने देखा तो बहुत सारे फॉन आये हुए थे क्योंकि अधिकतर लोग फॉन करके पूछते हैं दिली में क्या हुआ नहीं हुआ तो लगबख बाहर के कॉल थे कुछ दिली के भी थे तो मैं समझ गया कि साइद शांती जी के साथ में कुछ हुआ है फिर एक कॉल मेरे पास अभी आई तो उन्हें बताया कि शांती जी ऐसे ऐसे कॉरोना से एक्सपार होगे और वो अब इस दुनिया में नहीं है उनका पांच बजे निकम बोद गाट पर क्रेमिनेशन है और क्रे क्रेंके पास नहीं है जहां वो बोडी का दहन करना है वहाँ पहुंसती है और 20 लोग ही अलाओ है बलकर को रभाना पास लोग जा सकते हैं और नॉर्मल केस में 20 लोग जा सकते हैं वहां फोटो बाद में आई मैं जा नहीं पाया क्योंकि लेट हो गया था और वहां फोटो ये जो छेम्बर है उसमें उनको आखरी सरीर को खतम किया गया है उनकी जो अटियां है यानी अस्तिया मात जो समताबूद भिहार है उसके ऊपर के हिस्से में रख दी गई है जब कभी कोई कायक रम होगा तो वहां से यहां मेरे घर से और उनके घर के जो बीच में डिश्टैंस है वो तो किलोमेटर is less than one, जो 25 साथ में कार से मेरा स सब्वह काम हो। और मेरा उनसे जो पहचान जाने जाने हैं 25 साल से जाथ से हैं। 25 साल से जाथ साता हम धंगा कोई भी काम हो। वेचारिक उनके मेरे मतवेद में हम आपस में क्योंकि वो किताब पढ़ते हैं मैं किताब पढ़ता हूँ किसी सर पर मैं मुलच जाते हैं किसी पर हम बात करते हैं वो हमारा चलता रहता है मगर धम चले ये दोनों की एक्षा रहती है और मेरा मतबेत कैवार उनसे इस बात पर रहता है कि वो इतने सक्षम है चाहें तो दिल्ली के सारे बहुत दो को इखटा कर सकते हैं और ये काम उनको करना चाहिए और इस काम कि उन्होंने हाम ही नहीं बरी इस बात के लिए मैं हमेसा उनसे नाराज भी रहता था कि आप ये कर सकते हैं बलकर उल्टे वो मुझे से कहते थे कि आप मैं ये च्छमता है आप चाहें तो पूरे देश के बहुत दो को इखटा कर सकते है तो मैं कहता था कि आप मैं च्छमता है मगर उनका प्यार उनका इसमें था कि वो किताबें उनके यहां से जितनी किताबें मुझे लेनी हो वो special rate पर मुझे मिलती थी और इसके अलाबा अगर मैं किसी को recommend भी करूँ तो उसको भी special rate पर मिलती थी वो अपना मुनाफ़ा नहीं लेते थे और यहां तक कि अगर कभी कोई हम कायकरम करते थे तो उनका कोई भी poster या कोई भी banner जो उन्होंने कभी किसी को नहीं दिया वो poster वो मुझे देते थे इतना यकिन करते थे कि मैं copyright act समझता हूँ और उनका poster किसी और को दूंगा भी नहीं और मैं देता भी नहीं था क्योंकि हमने उनके बड़े-बड़े poster लगाए और बहुत उनसे poster लिए 2006 के अंदर जब बावा साप का जैनती का पचासमा गुल्डन जूली कायकरम हुआ तो हमने सबसे बड़ा कायकरम किया था दिल्ली में वो उस समय भाती बहुत महाद सवा में थे मगर यहां के लोग उस कायकरम को करने के लिए अक्छम थे तो हमने एक टीम बनाई और टीम बनाके वो कायकरम किया दिल्ली का नौर्थ का सबसे बड़ा कायकरम रहा उसमें बहुत अच्छे अच्छे लोग उसमें रहे जो शाम तागडे जी हैं आईस हैं वो रहे जो डॉक्टर अप्टार सिंगी हैं उनकी लीडर्शिक में हुआ जो राश्यकर बेंडरू हैं वो उसमें रहे जो शानिसर बहुत जी हैं वो रहे में रहे जो सपन कुमार विसवाज जी हैं वो रहे और इसके अलाबा बहुत सारे गल्माने विक्तित रहे और आपके जो इस समय पार्टी चला रहे हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं विज पूरा पैसा दिया तो उसमें जो जितने भी होड़िंस लगे या जितने भी फ्लेक्स लगे वो सब उनकी ही जो उनकी कला थी और जो उनका कलेक्शन था उसी जब बनके आए और उन्होंने भू लगवाय थे सारा काम उनसे वो हमने करवाया था तो कला के छेतर में और जो उन्होंने साहिते छेते हैं उसका कोई जवाब उसका कोई सानी नहीं है अक्सर जब मैं उनके घर जाया करता था तो घर में हम बहुत सारी बाताय करते थे बहुत सारी चर्चा करते थे और चर्चा करते हुए वो मुझे अकसर सलक पर छोड़ने आते थे लगवग अमूमन सलक पर छोड़ने आते थे टेलते टेलते में साथ बातें खतम नहीं होते थी हमारी गाड़ी सलक पर जाती थी तो वो पैदल का रास्ता होता था और वो पैदल का रास्ता तीर मिनट का रास्ता हम लगवग 15-20 मिनट में तैय करते थे तो मैं आखिर में गाली में बैठते बैठते हूं से एक बात जरू करता था कि आप बहुत कींती हैं तो कि आप बहुत ज़्यादा काम करते हैं, बढ़िया काम करते हैं अपनी सिहत का ख्याल लगिए तो वो कहते थे भाई जी मैं दवाई ले रहा हूँ मैं जा रहा हूँ, डॉक्टर वैसे मैं ठीक करता हूँ और मैंने यात्राइं बंद करती हैं मगर मुझे जाना पड़ता है बहुत सारी कॉल आती है और ये सारे काम मुझे करने पड़ते हैं तो मैं फिर भी ध्यान रखता हूँ तो उन्हें खाना भी बहुत खिच्डी का कर दिया था और खिच्डी ज़्यादा खा दे थे खिच्डी ज़्यादा खाने से साध उनकी इम्मूटी थोड़ी कमजोर होगी क्योंकि आप प्रोटीन नहीं लेंगे तो इम्मूटी कम हो जाती है और वो पेटियम को सिकात रहती थी तो वो दवाईयों की चलती रहती थी परिवार उनका बड़ा रहा है उनके पाँच लड़के और एक उनकी लड़की सभी साधी सुदा है और उनकी जो पत्नी है वो परिवारे वो सब रहते है एक उनकी सिष्टर बची है जो लबगग 90 साल की है पुराने वो फरास खाने में रहते थे फरास खाना दिल्ली का है और शुरू में उनको अदाकारी का चित्रकारी का बड़ा शौक था उन्होंने मिर्स्टी आफ होम के अंदर सर्विस भी किये 20 साल थक उनको पैंसन भी आते थी उनका सर्विस में मन लगा नहीं तो उसको छोड़ शाल के वो आगे तो चित्रकला वो बहुत अच्छी करते थे चित्र बहुत बड़िया बनाते थे और उनकी चित्र बिदेश जाया करते थे उनका इंटरनेशनल लेवल पे जो टेट था वो बहार से था यानि वो डॉलर करमाया करते थे यहां से वो जो water painting है water color painting है उसको बनाते थे सिल्क पर और उसको सिल्क पर बना के उसको बहार उसको export करते थे उसका पैसा उनको आता था ये काम उनोंने बहुत बात तक पी किया है इसलिए चितर कला में उनका कोई जवाब था नहीं पुली टीम उनके पास ही बहुत सारे चितरकार उनोंने पैदा किये है फिर भारतिय बहुत महासवा में उनोंने पहला जो poster बावसाब को और बुद्ध का बनाया था वो बड़ा ही famous रहा तो उधर भारतिय बहुत महासवा को एक किताब निकालने थी जो बावसाब ने भारतिय बहुत महासवा बनायी थी दगुद्धिस सोसाइटी आफ इंडिया उसमें किताब धम दरपन करके निकालनी थी उस किताब को निकालने के लिए ये हुआ कि चितर तो वो बनाते ही थे तो उसमें चितर डालना होता था तो टीम ने ये कहा कि शंसरुप आप ही इसको एडिट करो आप इसको देखो कैसे होगी तो पहली किताब थी जो उन्होंना एडिट किया और बनाई उसके बाद जो किताबों का सिल्सला चला तो वो बारे सो तेरे सो किताब अब तक वो निकाल चुके हैं यानि कि बारे सो तेरे सो टाइटिल उनके हैं नौर्थ भारत में और साउथ का भी जो भारत है पूरे भारत में इतना बड़ा टाइटिल यानि बारे सो तेरे सो किताब च्छापने काम अभी तक किशी ने बहुजन समाज में किया नहीं है अक्सर जब हम बातें करते करते आते थे तो मैं उनसे दू बातें अक्सर कहता था कि आपके बाद इस सल्तनत को समा लेगा कौन क्योंकि आपने इतना बड़ा हाउस बना दिया है पब्लीकिसन हाउस तो इसे समा लेगा कौन दूसरा यह है कि हमें हजार हाउस की आउशकता है क्योंकि हजार हाउस हमारे पास होने चाहिए पब्लीकिसन हाउस जहां से हम निकाल सकें कुछ लोग हैं डंक से काम नहीं कर पा रहे हैं आपके अंदर वो कला है कि आप बिजनिस भी समाल सकते हैं समाजिक परिस्थिती भी समाल सकते हैं आप धारम की सिती भी समाल सकते हैं और आप कहीं विद्रो भी कर सकते हैं अगर रख करना है यह समय नहीं होती हलाकि इसकी बड़ी दिक्तक्यूरे महसुस होती थी क्योंकि कुछ अंजान लोग जो आते थे वो ऐसा उमीद करते थे कि शान्ती सुरूप बौद चोकी समाजिक आदमी हैं धारमिक आदमी हैं इसलिए उनका काम फ्री में कर दें या उनके काम से कोई मुनाफ़ा ना लें बर उनके यहां स्टाफ होता था जो 5-7 लोगों का हर समय स्टाफ चलता था टाइपिंग का, प्रिंटिंग का या जो वहां एडिटिंग करते थे उसका और वो सारा पैसे पे चलता था बिजली पानी कंपूटर का खर्चा लागया और वो बैठके वहां कराय करते थे तो अगर घोडा घास से यारी करेगा तो खाएगा क्या, अगर वो मिस्नरी होते हुए सारा काम अगर वो मिस्नरी कर देंगे तो फिर तो किताब एक भी नीचा पाएंगे उनके परिवार ने भी बहुत ज़्यदा सिरुप किया क्योंकि परिवार उनका अतना ज़्यादा लगा रहता है कि पूरे दिन वो किताबों को डिस्ट्रिबूट करते रहते हैं, बनाते रहते हैं, छबाते रहते हैं कोई शांती से बैठता नहीं ये उस परिवार की खास बात रही और धमो को बढ़ाने में जितनी उनकी लालसा थी ये हमारे परिवार की लालसा है ये और भी परिवारों की है वो सारे परिवार धमी के लगब एक ही सुर में एक ही बात क्या करते थे वह चारी बात अलग होती है, मगर धमो को जब सामने बढ़ाना हो तब सब एक मुठी बंदों के काम क्या करते हैं इसलिए कोई भी उनका धंगा कायकम जब भी लगता था अक्सर वो मेरे को कहा करते थे कि मैं आपको मंच पर बुलाना चाहता हूँ चोकि मैं मंचों पर नहीं जाता और मंच पर बैठने में मुझे बड़ा अजीब सा लगता है कि वहाँ टांग पर टांग रखे और बैठ जाओ सोफे पर और सामने को लोगों को देखते रहो मैं थोड़ा सा एक्टिव हूँ मुझे अजीब सा लगता है खाली बैठना और खास तोर से एक छोटा सा भाशन देना है उसके बाद चार गंटे वहाँ डूटी बजानी है वो तो मुझे और भी जादा बेका लगता है ऐसा लगता है जैसे किसी ने जोकर मनागे बठा दिया हो और बैठे रहो वहाँ लाइट है पड़ी होई है फूट किषाते रहो बड़ी अजीब सीसिती लगती है मुझे तो मैं उससे बचता हूँ मगर मैं कारीक्रम की समक्षा करने के लिए कारीक्रम देखने के लिए और लोगों से मिलने के लिए अच्छा लगता है बच्पन से ही तो मैं बैक पंचरी रहा एक्टिविटी मास्टर की अक्टिविटी देखने में मुझे बड़ा मज़ा आता है साइकलोजी रीट करने में बगवान बुथ तो साइकलोजी के मास्टर थे थे थोड़ी बहुत हमें भी आती है तो देख लेते देख क्या समिक्छा लगी ता हम समिक्छा पहें चर्चा करते रहे थे बड़े प्लान उनके थे बहुत सारी बाते उनकी मन में थी जो उनने बताई एक बात तो उनकी मन में ये थी कि जो मेट का भhमन दिली वाला है वो मुक्त होना चाहिए क्योंकि उस पे कुछ लोगों का एक तरह से कबजा हो गया है और वहां से करांती रुकी पड़ी है दिल्ली का काम रुका पड़ा है वो बहुत बड़ा सेंटर बन सकता है वहां ये बहुत बड़ा बुद्विहार बन सकता है एजुकेशन सेंटर बन सकता है और वो पॉब्लिक रिलेशन का बहुत बड़ा आफिस बन सकता है पूरे वर्ड का क्योंकि वो सेंटर में है और बावा साब ने इसलिए उजमिन को खईदा था कि यहाँ पूरे वर्ड का एक सेंटर बनेगा जिससे लोग आएंगे जाएंगे सुचनाओ का अधानप्रदान होगा अधानप्रदान होगा और यहाँ जो लोग हैं तो मैंने उनसे कहा कि कैसे होगा आप बताओ तो उन्होंने कहा कि यह बच्चे आ रहे हैं यह सब सेंटर मना रहे हैं यह भीम के बच्चे आ रहे हैं भीम की सेंटर आ रही है ये सब वो जो लोग निकम्मे लोग हैं जिनोंने अम्बेट का भवन पर करांती को रोग दिया है उनको भगा देंगे क्योंकि अम्बेट का भवन उनका नहीं है अम्बेट का भवन तो बावा साब का है और बावा साब की सेना इसको अपने हाथ में ले लेगी मैं उमीद करता हूँ कि ऐसा ही हो ऐसा ही हो ऐसा ही हो अंबेट के भवन मुक्त हो जाए और उनकी अंतिमिक्षा पूरी हो जाए एक चाप बहुत नंदर तक उनके अंदर दभी रही बाद में जो उनकी कारे कारणी यह हैं उनसे मेरी बाचित हुई सबी इस बात के लिए परसान रहते थे कि अम्वेट के भवन मुक्त होना चाहिए उनके जो अनुयाई है वो इस बात के लिए सोचेंगे कि साइद अम्वेट के भवन अगर मुक्त हो जाए तो उनको कहीं जो मन है उसको कहीं अच्छा लगे हमको खुद को अच्छा लगेगा कि उनकी अंती मिक्षा को हमने पूरा किया और अच्छा तो यह हो कि अमेटर भवन पर जो लोग करांती को लोग के पड़े हैं जो वहाँ पे कुछ बने नहीं दे रहे हैं ना कोई सेंटर ना एजुकेशन सेंटर ना कोई महाँ पे आदान परदान का ना ही कोई पढ़ाई का ना ही कोई मिटिंग का उनको खुद ही हट जाना चाहिए इस सरम के साथ में कि जितना लूट सकते थे मिटर को भवन को लूट लिया अब उसको लूटना बंद कर देना चाहिए बावा साब का सपना पुरा होना चाहिए बावा साथ की property को छोड़ देना चाहिए बावा साथ की property पर समाज का कबज़ होना चाहिए कुछ लोगों का नहीं होना चाहिए यह उनकी एक्छा थी और मेरी एक्छा थी के Publication House बहुत बड़े होने चाहिए तो वो कहते थे के हमारे समाज में समझ बड़ी कम है लोग बहुत है ऐसे Publication House एक हजार होने चाहिए मगर competition में लोग आते नहीं है आएंगे तो वो मेरे को उटा सीधा कहते रहते हैं वो ऐसा सोचते नहीं किया रहे भाई अगर सांधी सरू बहुत एक किताब से Publication House को बना सकता है तो तुम क्यों नहीं बना सकते हो इसमें बड़ा फायदा है किताब बड़ा फायदा है सामान बिचने में है सो दुकाने होंगी तो ज़्यादा बिचने में है हजार दुकाने होंगी पूरी दुनिया तो ज़्यादा बिचने चलेगा 85% का इतना बड़ा साहित है 85% लोगों की इतनी बड़ी जागरती है 85% लोगों को कितनी किताब चाहिए करोड़ों किताब चाहिए एक किताब के अगर 50 रुपे बचाओगे तो कितना खमा सकते है ये बात वो मुझे कहते थे और मैं समस्ता भी था और मैं समस्ता हूँ कि जो लोग उनको सद्धाजली देना चाहते है करता कितनल जीद देना चाहते है कतयूंता देना चाहते है ट्रबूर देना चाहते है उन में अपना विस्वास रखते हैं उनकी बाद से थोड़े आहात हैं दुखी हैं तो उनके इन दोनों सपनों को पूरा करें कि आप अपना पबली के समाउस बढ़ाएं किताबों की रेंज बढ़ाएं या तो किताब बेचना सुख करें या चापने या बढ़ाएं जैसे भी करें और एक अम्बेट का भवन को छुड़वाएं या अम्बेट का भवन के वो जो लोग हैं वो उनको सद्धाजिल देते हुए अब इसको छोड़ दें और यहां नव यूबकों को और नव यूबाओं को आने दें यह लोग आके समान लेंगे तो यहां कुछ भला हो जाएगा समय बहुत ज़्यादा खराब चला है मैं बहुत धम की अनुसार धम की सिक्षा के अनुसार क्योंकि धम में रोने की धम में कुछ निगेटिव कहने की पूरीत से मनाई है अनिच्चवत संखारा होता है मगर धम का काम रुकना नहीं चाहिए और धम का काम चलना चाहिए मैं उनको किटेक्ता उनका आभार प्रिकर करता हूँ क्योंकि वो मेरे एक गुरू रहे है मैंने बड़ा उनसे सीखा है हाला कि वो 71-72 साल के मैं भी 50 साल का तो लगवब 20 साल का मैं छोटा हूँ मगर उनकी जो प्रिटिवा है वो मैंने देखी है और वो मेरे को बड़ा एप्रिशेट करते थे और वो यह कहते थे कि आप फ्यूचर में बहुत अच्छा धम का काम करेंगे और आपके अंदर यह छमता है कि आप सब लोगों को एकटा भी कर सकते हैं जबकि मैं यह कहता था कि आपको सुरुवात के निचे ही हम तो आपके साथ हैं तो उनकी इस बात को ध्यान में रखते हुए सभी लोगों से मैं निवदन करूँगा दिल्ली के लोगों से खासतोर से कि धम को एक हो जाएं धम में सब एक हो जाएं एक संस्था बनाएं और ऐसे महान लोग और भी महान लोग हैं उन सब को जो आपकी किर्टकता है जो आपकी ट्रबूट है जो आपकी सद्धांजली है जो आपका ओनर है वो तबी सच्चा माना जाएगा जब आप अलग-अलग धम्मिक ना होके एक साथ धम्मिक होंगे एक साथ धम्मका काम करेंगे तोकि अनिच्चवत संखारा है जाना सभी को है अगर आप एक साथ सबस रहेंगे तो लोगों की ताकत बनेगी फिर आपका मान सम्मान प्यार एक साथ बहुत रहेगा समाज उन्नती करेगा आपको भी अच्छा लगेगा धन्यवाद अगर आपको यह चिता मत करना पिछिडों, सोशितों, वन्चितों, महिनाओं मुप्दी का बास दिखाने वाले ओधिसातु बाबा साहर डांट रम्मेट की पावन पिस्टिति की साथ मंच्पाव, राजबान, भिक्व साहर्ण और भिक्व साहर्ण और भिक्व साहर्ण का मतलब पहले मा भिक्व तथागत सम्मय का संबुत से लेकर आज तक जितने भिक्व हैं वन्वे समीती के मैंति जुजारू उखारे करता है वो साथ और मेरे समक्ष बैखे हुए बाबा साहर्ण के समस्त बाबा साहर्ण के सब्सक्राइब करने दस लाग लोगों को 1906 में देख्षित करके जो मांदन इस्थापित किया वो तूट रही पाया कोई भी उसे तोड़ नहीं पाया इसका मुझे दुख्रा है और सात्यों मुझे उम्मीद है कि ये समन्वे समीदी जो आपके सामने ये गम्दार और शांदार कारेकरम दे रही है इनका आपस का प्रेम और समन्वे बना रहा तो ये अपने तेविस दुलाई को एक रिकोर्ड बनाया था दिले के साह ओडिटोर्यों में बनाया था मुझे आज़ हमारे ये कारेकर्ण का रेकोर्ड टूट गया इस टूटन में मुझे अपार अपस हो रहा है पाकियो कहने का मतलब यह है मेरे बोत धरम में जो अंग्रेजी का एलफा काता है उसका बहुत बढ़ा पहत्व है क्योंकि जो एने का मतलब अमिताब चीन में, काईवान में, जापान में, कोरिया में, विए पुराम में मेरे बुद को अमिताब कहते है तो ये बुद धरम का कल्यानकारी धरम का अमिस्कार ज़स्व्यक्ति नहीं किया उसका नाम था अमिताम यानि के आ उसने संसार के अंधकार को मिठाने का अतामी दिया मगर साथियों उन्होंने जो संदेश दिया था और अपने जीवन के अंतिज रसो की मेलत पर पानी भे दिया सब कुछ भस्वसात हो गया मगर साथियों दोहजार साल तक हम इंतजार दे रहे मगर इस देश में फिर एक और के आया उससर पहले एक बात बता दो कि अगर इस देश की तक बहुत देर से आए आप सबी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में चाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद बतां शर्णन गच्छामे संघन शर्णन गच्छामे संघन शर्णन गच्छामे बतां शर्णन गच्छामे संघन शर्णन गच्छामे संघन शर्णन गच्छामे